असलाम अलेकूम फ्रेंड्स व्यूवर्स अमीद है आप सब ठीक होंगे और अपनी जिंद्गी को एंजोई कर रहे होंगे मैं हूं कैसर खान और आप देखरें मेरा यूट्यूब चैनल तो आज मैं बात करूँगा इमर्चेंग ऐशिया कप के फैनल पर जो के पाकिस्तान और इंडिया के द corset लागा जिसमें पाकिस्तान के शहिनों ने भारती स्वर महों का बरकत निकाल दिया और एक जबर्दास्त शिकास्त मिलिया इंडिया को और पाकिस्तान ने एक जबरदास्त मर्चिंग कव का जो पहला अडिशन था वो अपने नाम कर लिया है इसमें शेहिनों ने 2017 की चैंपियन ट्राफिकी याद ताजा कर दी जिसमें फखर दमाने सेंजरी की थी और अज़र अली ने विका साथ दिया था 50 60 रंस किये थे और एंड पर महमाद अफीर ने 50 की थी और पाकिस्तान का स्कॉर पहुंचा था सेम यूब और साइब दाफरान ने 21 की पार्टनर्शिप किया है तो पाकिस्तान को एक अच्छा सा स्टार्ट मिला था उपनर की तरफ से जिसकी वज़ा से उन्हें स्कॉर को 352 पर जो के बहुत बड़ा टार्गेट है और इसमें जो सबसे शांदार इनके लिए तैयब तहर ने और मुबश्यर ने भी उनका साथ दिया 35 रंस की इनके लिए उमर्विन यूसेफ ने तो इंडिया को एक बहुत बड़े टार्गेट में पसा दिया पाकिस्ता इसके मुकाबले में 353 के मुकाबले में सिर्फ 226 रंस कर सकी और पाकिस्तान ने इमर्जिंग एशिया कब में भारती सुरमायों को धूल चटा दी और एक जबरदास शिकास दी 128 रंस की जबके जो स्टेट ग्रूप का मैच था उसमें पाकिस्तान चेंपियान ट्रफ में भ और इंडियों इंडिया कोई जो गरूर है उसको खाक में मिला दिया वैसे भी इंडिया मारे साथ बाइलेटरल स्री नहीं कैसा क्योंके वो डरते हैं कि पाकिस्तान उन्हें पहले भी बहुत मारा है अमरान खान की कैप्टन सी में तग्रीबान साइस में से 20 मैच अमरान खा होता है अब एशिया कप जो पाकिस्तान में होने वाला है